अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? I hope आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट हैं जी। तो जी आज मुझे करनी है अपने घर की क्लीनिंग, और क्लीनिंग तो हर एक दिन बाद ऐसा लगता है जैसे दौड़ी दौड़ी आ जाती है। यकीन करें इतनी कोई सुस्ती चढ़ी हुई होती है ना बंदे को कि कुछ करने को दिल भी नहीं कर रहा होता है, बंदा करे क्या। लेकिन जितनी भी सुस्ती हो, जितनी भी, आखिरकार काम तो हम नहीं करने हैं। अच्छा ना, मैंने अपने इर्द गिर्द बहुत से ऐसे लोग देखे हैं जो कहते हैं कि ख़ुद में कंसिस्टेंसी किस तरह पैदा करें। अब सुबह उठे हैं, काम कैसे करें, कहाँ से स्टार्ट करें, कुछ समझ तो आती नहीं है। मैं भी पहले ऐसी ही थी, मुझे भी समझ नहीं आती थी मैं घर के काम कहाँ से शुरू करूँ और, और ख़त्म कैसे करूँगी। लेकिन जब मैंने ये सोचा कि जब आज भी मैंने करना है, कल भी मैंने करना है, तो फिर क्यों ना मैं आज ही ख़त्म कर दूँ इस सारे काम को। तो बस अपनी हैबिट बना ली मैंने कि जो काम है ना उसको कल पे नहीं डालना, उसको आज ही मैंने ख़त्म करना है। कल पे जब डल जाए ना काम तो बस फिर समझ लें कि वो कंप्लीट नहीं होगा। तो इसलिए आज मेरे अंदर भी सुस्ती काहली चढ़ी हुई थी, लेकिन मुश्किल काम जब लग रहा हो ना तो उसको उसी टाइम उठ के करना, यही तो सुस्ती काहली भगाने वाली बात है ना फिर अपने अंदर से। तो जो भी बुराई होती है ना, सबसे पहले अपने अंदर और अपनों के अंदर तलाश करें, लोगों के अंदर नहीं। आपके अपने घर में देखें कि हमारे घर में भी कोई ऐसा है जो सुस्त और काहिल है मेरी तरह। <laughs> यकीन करें कि मेरे अंदर भी बहुत सुस्ती काहली हुआ करती थी, बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। अपने घर में तो उठ के कभी मैंने पानी भी नहीं पिया था। लेकिन बाशाऊर बंदा जो होता है ना, वो सोचता है कि मैंने इस रियलिटी को फेस करना है कि ये जो कुछ भी है ये मेरा घर है, मैंने इस काम को कंप्लीट करना है और मैंने ही करना है और किसी ने बाहर से नहीं आना है। देखिए ना, बेशक हमारे पास हेल्पर होगी, बेशक होगी, लेकिन जब तक कि आप खुद नहीं लगेंगे कुछ भी नहीं होगा। आप ये वॉशरूम में साफ़ कर रही हूँ, हालांकि मेरी हेल्पर साफ़ करती है इसको रोज़ाना, लेकिन आप यकीन करें कि हफ्ते में एक दिन मैं ए, अप, हर वॉशरूम को अपने घर में हर हर वॉशरूम को मैं एक एक दिन लाजमी देती हूँ और सारी टाइल्स हर चीज़ को अच्छी तरह से नीट क्लीन करती हूँ, तभी जाकर ये हर चीज़ नीट होती है। नहीं तो पता नहीं, मेरा ख्याल है इन टाइलों की शक्लें ही चेंज हो जाएं। तो बस आज मैंने अपने सारे वॉशरूम की टाइल्स को, हर चीज़ को इतना कूच कूच के साफ़ किया ना, यकीन करें। और मुझे कोई कॉम्प्लेक्स नहीं है किसी तरह का भी कि वॉशरूम मैंने साफ़ किया, नो, मेरे घर की चीज़ है, मैंने ही करनी है, मैंने ही इसको देखना है, हर चीज़ को मैंने देखना है। मैंने जब मैं वॉशरूम साफ़ करती हूँ ना तो मैं सबसे पहले सारा सफाई करने के बाद जितने स्विच बोर्ड होते हैं ना, इनको भी अच्छी तरह से साफ़ कर देती हूँ ताकि हर चीज़ जो है ना वो चमक जाए। तो बस कहने का मकसद ये है कि किसी किस्म का भी आप ये मत महसूस करें कि हाँ ये काम मैं नहीं कर सकती, ये काम मैं नहीं कर सकती। हम हम सब कुछ कर सकते हैं, हमने सब कुछ करना है क्योंकि हमने ही करना है और कोई नहीं करेगा। और जनाब जब मैं जिस वाशरूम को अच्छी तरह साफ़ कर लेती हूँ ना, मैंने हर वाशरूम के अंदर एक साफ़ करने वाला टॉवल छोटा सा रखा हुआ है, जब वो साफ़ हो जाता है तो उसको अच्छी तरह से धो के उसी वाशरूम को के अंदर मैं अच्छी तरह से कोई शैम्पू वगैरह अगर जैसे कोई ख़त्म हो जाती है ना बोतल, थोड़ा सा शैम्पू रह जाता है तो वो फिर नया आ जाता है कोई, तो बस वो जो बकाया बच जाता है ना मैं इन चीज़ों के लिए रख देती हूँ। इसको अच्छी तरह साफ़ किया और उसके बाद जनाब मैं सारा नीच क्लीन करने के बाद यहाँ से बाहर आ गई, क्योंकि जी मुझे इसके बाद और भी बहुत से टास्क थे जो मैंने कंप्लीट करने थे। अच्छा जी, अगर आपको भी फ़ील हो ना, मैंने अपने पे ये आज़माया है, अगर फ़ील हो ना कि जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल सुबह उठना है हमने, और सुबह उठने को दिल तो किसी का भी नहीं करता, दिल तो करता ही नहीं ना बिस्तर से बाहर निकलें, तो इसलिए सोने से पहले ये सोच कर सोएं और अलार्म लगा कर सोएं कि हमने सुबह हर हालत में उठना है। जब आप सुबह उठेंगे ना तो यकीन करें सारे काम आपके सुबह उठ के जो करेंगे वो कंप्लीट हो जाएंगे ना, तो आपको जो ज़हनी सुकून मिलेगा ना, तो उसके बाद अगले दिन नेक्स्ट मॉर्निंग के लिए आप फिर रेडी हो जाएंगे कि हमने सुबह उठना है। बस सिर्फ थोड़ी सी हैबिट अपनी चेंज करनी है। ये जो हैबिट हमारे दिमाग के अंदर ना, ये जो दिमाग के अंदर हमारा पैटर्न होता है ना, ये हैबिट का, इसको चेंज करना है। ये ना फिक्स हुआ होता है हमारे दिमाग में कि हमने 12 बजे से पहले तो उठना ही नहीं है ना, जो मर्जी हो जाए, क्योंकि हमने अपनी हैबिट बनाई हुई है ना, जो हैबिट हम चेंज ही नहीं कर रहे हैं। तो अगर हम ये हैबिट बना लेंगे कि हमने सुबह हर हालत में उठना है, अलार्म लगाना है, उस पर उठना है, तो जैसे हमारे अंदर फिक्स हुई हुई है ना वो बुरी वाली हैबिट, इसी तरह हमारे अंदर अच्छी हैबिट फिक्स हो जाएगी। मेरा ख्याल है कोई 7-8 दिन लगेंगे, उसके बाद फिट हो जाती है दिमाग के अंदर ये हैबिट के नहीं अब ये रूटीन बनी हुई है, बनी रहे, है ना। तो बस खुद को डिटर्मिनेट करने की ज़रूरत है कि हमने अ, अपनी रूटीन को और अपनी इस जो हमारी बुरी आदत है उसको हमने चेंज करना है बस। देखिए अब चाहे सफाई का मामला है, चाहे घर के अपने खाने पकाने के मामले हैं, देखिए हम तो घर में औरतें होती हैं ना, तो उनको उनके यही काम होते हैं सारे, तो यही हमारे गोल हैं। जब हम सारा कुछ लगे हुए हैं ना करने, यही हमारे गोल हैं। अब हमने उनको अपनी डायरी पे लिखना है कि हमने ये काम सुबह उठ के करना है, तो फिर सोचे ना कि अगर हम वो काम करेंगे तो वो टाइम पे जब ख़त्म हो जाएगा तो कितनी खुशी होगी ना कि आज हमने ये काम ख़त्म कर लिया। तो बस हमने अपनी लेजीनेस को भगाना है और उसके बाद मुतमईन हो जाना है, जो कुछ कर रहे हैं वो ठीक है। तो बस इस गोल को हमने अचीव करना है हर सूरत में कि अपने टाइम पे सब कुछ करना है। और सुस्त बंदा जो होता है ना और काहिल सुस्त और काहिल बंदा जो होता है ना, मेरा ख़्याल है उसका कोई गोल नहीं होता। वो सुस्त होता है तो सुस्त पड़ा ही रहता है कि बस नहीं है तो ना सही, नहीं होता तो ना हो काम। लेकिन जो थोड़ा-सा सेंसिबल बंदा होता है ना, वो आखिरकार एक ना एक दिन समझ ही जाता है कि नहीं यार, थोड़ा-सा अपने आप को चेंज कर लेंगे तो मेरा ख़्याल है ज़िंदगी अच्छी लगने लग जाएगी, है ना? ऐसा ही है ना? तो बस आज मैंने बहुत से काम किए, आज मैंने सफाइयाँ की, मैंने अपने बेटे के रूम को साफ़ किया, उसके जो स्टडी टेबल है ना उसकी, वो वहाँ पे अपनी गेम वगैरह जब खेलता है तो बस हर चीज़ बिखार के रख देता है। तो आज देखिए मैंने आज कितने काम किए। तो आखिर मेरे दिमाग ने ये रात को सोच लिया था कि मैंने सुबह उठ के करना है, तो सुबह उठ के ये हो गया। अगर मैंने ना सोचा होता तो गंद ही पड़ा रहता ना ऐसे। तो बस उसके बाद मैं आ गई थी जनाब बाहर, हमें जेंट्स शूज़ कोई लेने थे जो हमें बाज़ार आकर हमने देखे, हमें कहीं से भी कोई पसंद नहीं आए। हश कैट गए, हश पपी गए, उसके बाद हम बाटा सर्विस पे भी गए, नहीं पसंद आए। आखिरकार ना हमें यहाँ पर सरगोधा में एक राजा रानी शॉप है, तो वहाँ से हमें पसंद आ गए, तो हमने वो लिए। उसके बाद मैं घर आई और फिर मेरा काम फिर स्टार्ट हो गया। आज जनाब मैंने बनानी थी आलू की कटलस और मुझे था कि मैं फटाफट से ये बन जाएंगी, इतनी टाइम पे फटाफट बन जाते हैं, इतना टाइम को नहीं लगता इनको बनते हुए। बस मैंने आलू जो है ना वो बॉईल करने रख दिए थे और मैं छिलके छिलके उतार के बॉईल करने रखती हूँ और गरम गरम ही उनको पीस लेते हैं। अगर पीस लिया जाए ना गरम गरम तो वो इतने मज़े के पिसते हैं ना कि बस उनमें गुठलियाँ नहीं रहती हैं बिल्कुल भी। तो इसलिए गरम गरम उनको अच्छी तरह से ना चम्मच की मदद से ना उनको आ, पीस लें आप। और उसके बाद जनाब मैंने इसमें डाला पुदीना, हरा धनिया, हरी मिर्च, प्याज, इसको मैंने ग्राइंड करके डाला और सूखा धनिया, अनारदाना और नमक मिर्च डालकर जनाब मैंने टिक्कियाँ बनाई। और मैंने इसको, क्योंकि हमने खानी थी ये रात को खाने के साथ, तो मुझे था कि मैं ये अभी बना के रख देती हूँ। और अंडे वाली बनाई थी क्योंकि दूसरी जो होती है ना जिस पे हम क्रम्स वगैरह लगाते हैं, ब्रेड क्रम्स, वो ज़रा खाने के साथ अच्छी नहीं लगती। तो मैंने ये बनाई और इतनी मज़े की यमी सी बनी थी ना ये। ये देखें जनाब, बड़ी टेस्टी टेस्टी सी बन रही हैं ये। मेरे हस्बैंड को बड़ी पसंद आई। जब हस्बैंड को पसंद आ जाए तो बस फिर तो समझ लेना कि पास हो गई हर चीज़। <laughs> तो जनाब मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये क्लीनिंग रूटीन अच्छी लगी होगी और ऐसे ही मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी अपनी हर रूटीन। और अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा है इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें विद फैमिली एंड फ्रेंड्स। और मुझे दें इजाज़त, मिलूंगी इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।